नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का S D M S help channel में। चलिए आज हम लोग एक सीखेंगे किस तरह से किसी डिस्ट्रीब्यूटरशिप में mandatory inspection किस तरह से हम लोग करेंगे एस डी एम एस के थ्रू और डिलीवरी मैन ऐप के थ्रू उसको हम लोग कैसे आगे फाइनल कंफर्म करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले S D M S login में हम लोग रिलेशनशिप में जाते हैं। तो आप देख लीजिएगा इसमें zero one I D, zero two I D, किसी के आईडी में भी वो ऑथराइज करेगा मैकेनिक को नॉमिनेट करने का, ठीक है ना। तो आप देख लीजिए आपका जीरो वन में होता है ऑथराइजेशन या जीरो टू में, वो आप चेक कर लीजिए सबसे पहले। तो रिलेशनशिप पे हम जाते हैं, कंज्यूमर का नंबर डालेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं इसका ड्यू है कि नहीं है। इसका mandatory inspection ड्यू है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और सर्विस रिक्वेस्ट में जाते हैं। यहाँ पे तो पहले से कोई भी देख लेते हैं ओपन है कि नहीं है। यहाँ पे कोई ओपन है नहीं सर्विस रिक्वेस्ट, मतलब इसका मुझे क्रिएट करना पड़ेगा आपका S R mechanic service request का। अगर सिस्टम जनरेटेड अगर क्रिएट होगा तो यहाँ पे ओपन करके आपको या इन प्रोसेस करके यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। तो मुझे क्रिएट करना पड़ेगा। क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे जाएंगे mandatory inspection वाले स्टार जनरेटर में जाएंगे, क्लिक करेंगे, यहाँ पे कंज्यूमर का रिलेशनशिप आईडी देंगे और क्रिएट एम आई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्रिएट एम आई क्लिक करने के बाद फिर से रिलेशनशिप में जाएंगे और अब यहाँ पे देखते हैं सर्विस रिक्वेस्ट में है कि नहीं। इसका सर्विस रिक्वेस्ट पे क्रिएट करते हैं, देखिए एक इन प्रोग्रेस आ गया है। इसको जस्ट यहाँ पे एस आर को ओपन कीजिए। तो ये अब इसी एस आर पे हम लोग काम करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसमें मैकेनिक को असाइन करेंगे। आप यहाँ पे चल रही मैकेनिक पे और जो भी मैकेनिक है जिसको आप ऑथराइज़ करना चाहते हैं यहाँ पे, जैसे मेरे केस में अमित कुमार है, इस पर यहाँ पे ओके कर लिए और कंट्रोल एस दबा दीजिए। तो यहाँ पे मैकेनिक ऑथराइज हो गया। अब ये मैकेनिक का जो डिलीवरी मैन ऐप होगा, जो मैकेनिक ऐप होगा, उसमें वो ऑटो ट्रिगर हो जाएगा, ये वाला जो एस आर है आपका, ठीक है। अब इस एस आर पे क्लिक करेंगे और तीन रिपोर्ट यहाँ पे हम लोग डाउनलोड करेंगे। जो हम इंस्पेक्शन करने के लिए जाएंगे किसी कस्टमर इंड में, तो मुझे ये तीन रिपोर्ट का ज़रूरत होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे call slip, mechanic report, mandatory inspection report और मैकेनिक चार्ज स्लिप। तो सबसे पहले कॉल स्लिप वाला डाउनलोड करते हैं, यहाँ पे एक एक करके बताते हैं क्या होता है। ये कॉल स्लिप है। उसके बाद सेकेंड हम लोग mandatory inspection डाउनलोड करते हैं। और थर्ड है मेरा मैकेनिक चार्ज स्लिप।
ये तीन चीज़ हो गया। अब तीनों को हम समझते हैं। सबसे पहले आता है कॉल स्लिप। कॉल स्लिप दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है ना। ये एक्चुअली जो भी हम इंस्पेक्शंस करेंगे उसके यहाँ अगर हम सिलेंडर का चेंज कर रहे हैं या हॉर्स पाइप चेंज कर रहे हैं या ओरिंग चेंज कर रहे हैं या रेगुलेटर चेंज कर रहे हैं, तो उसका इसमें डिटेल होगा दोस्तों। और ये कॉल स्लिप जो है हम लोग जब आगे मैकेनिक ऐप के थ्रू जब हम उसको आगे प्रोसेस जब करेंगे तो इसमें ये कॉल स्लिप वाला डिटेल मांगेगा, ठीक है। कॉल स्लिप में एस आर नंबर का डिटेल होता है आपका, ठीक है ना। और ये कंप्लीट डिटेल होता है आपका पूरा, जो लास्ट रिफिल कब ली है आपका, mandatory inspection लास्ट कब हुआ, हाउस चेंज कब हुआ, ये कंप्लीट एक ब्रीफिंग रहेगा। तो इसमें दो पार्ट होता है, लेफ्ट वाला जो पार्ट है आपका कस्टमर का इनवॉइस रहेगा और राइट वाला जो पार्ट है ये बीच से फाड़ के यहाँ पे इसको डिस्ट्रीब्यूटर अपने मैकेनिक को पास रखेगा। यहाँ पे कस्टमर के लिए साइन कर देंगे आपका डिस्ट्रीब्यूटर और यहाँ पे कस्टमर साइन हो जाएगा आपका, ठीक है। ये दो पार्ट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और ये हो गया कॉल स्लिप। अगला मेरा था mandatory inspections. Mandatory inspection में दोस्तों होता क्या, ये कंप्यूटर जनरेटेड फॉर्मेट है। इसको आपस में क्या कीजिए, आगे पीछे प्रिंट कर लीजिए। नॉर्मली लोग करते हैं क्या है कि प्री प्रिंटेड फॉर्मेट एक बना के रखते हैं और उसी पे वो मैंडेटरी करते हैं, तो वो गलत है। उसमें एक्चुअली क्या मैनुअल अल्टीमेटली डिटेल्स जो आप भर रहे हैं वो मैनुअली कंज्यूमर का नाम डिटेल लिख रहे हैं, ठीक है ना। मैं वो सजेस्ट नहीं करूँगा। इसमें क्यों कंप्यूटर जनरेटेड इनवॉइस है आपका, इसमें कम डिस्ट्रीब्यूटर का जो नाम है आपका, कस्टमर का नाम है, मोबाइल नंबर, कंप्लीट डिटेल आपका कंप्यूटर प्रिंटेड आ रहा है। खाली आपको डेट ऑफ इंस्पेक्शन यहाँ पे फिल करना है आपका, ठीक है ना। और जितना भी परफॉर्मा है, ये चेक लिस्ट है, ये कंप्लीट आपको भरना है, ठीक है। इसमें येस नो करके और नीचे जो है हर पेज पे कस्टमर और एक डिस्ट्रीब्यूटर के जो मैकेनिक होंगे उनके साइन लगेंगे दोनों पेज पे। इसका आप दो कॉपी प्रिंट कीजिए, एक कस्टमर को हैंड ओवर कर दीजिए, एक आप अपने पास रख लीजिए, ठीक है। इसको भी अपलोड करेंगे, कैसे दिखाएंगे सिस्टम में। ये हो गया चेक लिस्ट का। अगला मेरा आता है mechanic charge slip. Mechanic charge slip में क्या है दोस्तों, यहाँ पे जो भी आप चार्जेस हायर करेंगे मैकेनिक के लिए, के लिए मैंडेटरी के लिए, वो होता है दो सौ छत्तीस रुपया, ठीक है ना। तो ये दो सौ छत्तीस रुपया यहाँ पे दिखा रहा है आपका, ये चार्ज आपका लगेगा। तो ये फर्स्ट वाला जो कॉपी है कस्टमर को हैंड ओवर हो जाएगा और यहाँ पे कस्टमर डिफाइन साइन करके आपको जो है आपको कॉपी दे देंगे। तो ये दो कॉपी यहाँ पे अपलोड करेंगे सिस्टम में, ठीक है। ये दो तरह का कॉपी क्लियर है यहाँ से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब ये इतना करने के बाद दोस्तों क्या होगा, ये ट्रिगर हो जाएगा मैकेनिक ऐप में। अब मैकेनिक ऐप में हम लोग देखेंगे किस तरह से उसको आगे फर्दर हम लोग प्रोसेस करते हैं। तो अगला स्क्रीन पे हम लोग मूव करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग ये जो है मैकेनिक जो ऐप है आपका, उसमें हम लोग मूव कर चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे your task दिखा रहा है, यहाँ पे your task पे यहाँ पे क्लिक करेंगे हम लोग। और अभी हम लोग देव चंद्रा कुमार, इसका हम लोग किए थे यहाँ पे, ठीक है ना। तो इस पर क्लिक करेंगे सर्विस रिक्वेस्ट नंबर पे, ये नया टैब खुलेगा, इसका डिटेल्स आ जाएगा पूरा कंप्लीट, प्रेशर रेगुलेटर का डिटेल आ जाएगा यहाँ पे। नीचे अब यहाँ पे हम लोग कंफर्म करेंगे।
कंफर्म करने के बाद यहाँ पे तीन टिप, तीन चीज़ आपको यहाँ पे चार चीज़ आ जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखना आपको जो सिलेंडर का जो चेंज है उसका रिक्वायरमेंट है कि नहीं है, ओरिंग का रिक्वायरमेंट है कि नहीं है, रेगुलेटर का है कि नहीं है, और हॉर्स पाइप का चेंज का नहीं है। अगर रिक्वायरमेंट है तो यहाँ पर आप टिक मार के नीचे आप डिटेल्स भर सकिए। अगर ओरिंग चेंज करना है तो कर दीजिए, रेगुलेटर का है अगर तो नया रेगुलेटर आप डिटेल भर सकते हैं यहाँ पे। अगर किसी चीज़ का ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, अगर हॉर्स पाइप का है तो हॉर्स पाइप का डिटेल यहाँ पे लिख सकते हैं पूरा कंप्लीट, अगर नहीं है तो अनटिक कर लीजिए, ठीक है। ये पूरा डिटेल्स जो है हम लोग जो कॉल स्लिप जो डाउनलोड किए थे उसमें कस्टमर का साइन लेके यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे जो कॉल स्लिप जो यहाँ पे लिखा हुआ है अपलोड कॉल स्लिप, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे हम लोग उसको अटैचमेंट जो है फ़ोटो करेंगे, क्लिक करेंगे। फ़ोटो क्लिक होने के बाद यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे। नया टैब यहाँ पे खुल गया। नया टैब खुलने के बाद देखिए यहाँ पे सबमिट का बटन है, सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब अगला मेरा एक टैब खुलेगा, लोडिंग हो रहा है यहाँ पे, थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये हो गया। अब नीचे आएगा टेक सर्वे, टेक सर्वे पे आप क्लिक कीजिए। अब ये जो सब टास्क है यहाँ पे देखिए छः तरह का टास्क है, इसको कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले कंज्यूमर जनरल information में जाइएगा, ये सबसे पहला वाला टैब में, और आपको यहाँ पे यस नो कस्टमर से पूछ के या आप जो ऑब्जर्व कर रहे हैं उसको यहाँ पे देख के यस नो करना है। तो मैं फटाफट इसको मैं भर लेता हूँ। वर्किंग कॉटन यस कर लीजिए, requirement of checking cylinder yes कर लीजिए, is customer aware standard procedure of connection disconnection yes कर लीजिए, aware of connection disconnection yes कर लीजिए, सबमिट हो गया। अगला स्टॉप में आते हैं, position of stove is above the L P G cylinder yes कर लीजिए, as customer connected to stove two type का कनेक्शन नहीं होना चाहिए, नो कर लीजिए। Is customer using high thermal अगर यूज़ कर रहे हैं तो यस कर लीजिए। Is stove working properly at same position yes कर लीजिए। बर्नर जो है उसका ब्लू फ्लेम दे रहा है कि नहीं, यस कर लीजिए। सबमिट हो गया यहाँ पे। अगला मेरा सिलेंडर का था, सिलेंडर जो हमेशा वर्टिकल होना चाहिए, देख लीजिए वर्टिकल है कि नहीं है। Cylinder is kept, whether cylinder is kept whether floor level ventilation is available, yes. Is cylinder kept in hot water, hot water में मत रखिए सिलेंडर को। Any item kept on the top of the cylinder, no. Additional cylinder अगर है उसके पास है तो सेफ्टी कैप लगा होना चाहिए। अगला मेरा इस cylinder kept on the trolley, yes, submit कीजिए।
सुरक्षा हॉस है। Type type of connecting hose used, yes. Does the I S I, yes. Is connecting hose properly fitted at regulator, yes. Is the connecting hose within the validity period, yes. अगर डेट उसका है उसके स्लिप में लिखा होगा, यहाँ पर डाउनलोड करके लिख दीजिए। एक, एक चार अट्ठाईस तक का था वो, एक चार दो हज़ार अट्ठाईस का था उसका स्लिप में, ठीक है। Does connecting hose have any cover, no. Length of hose adequate, hose in good condition, yes, submit. Next मेरा है रेगुलेटर पे आइए। Is customer aware of fitting of regulator, yes, yes, yes. Regulator का मेक और सीरियल नंबर अगर यहाँ पे है, लिखना है उसको देख के लिख लीजिए आप, ठीक है। तो देख के हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं। मेक में सबसे पहले यहाँ पे जो है मेरा वो कॉल स्लिप में भी प्रिंटेड था, यहाँ पे लिख देते हैं। और सीरियल नंबर में यहाँ पे लिख देते हैं। उसके बाद सबमिट यहाँ पे करते हैं। जनरल असेसमेंट करते हैं। Is entire installation in the kitchen, yes. Check for leakage hose, yes. Is customer having more than one connection in the same kitchen, no. Is customer using kerosene इतना, no, no. Is there any open flame agarbatti, no. Submit कीजिए। ये कंप्लीट सब पे जब यहाँ पे ग्रीन टिक यहाँ पे हो जाएगा तो आप कंप्लीट सर्वे पे यहाँ पे टिक मारेंगे और ये सबमिट हो जाएगा फाइनल। सबमिट कीजिए। देखिए ये कंप्लीट हो गया। आप कह रहा कि to collect the payment go to the complete service, ठीक है। यहाँ पे डिलीवरी मैन का अब काम हो चुका है कंप्लीट, और ये जो टास्क था देखिए टास्क लिस्ट से भी कंप्लीट यहाँ पे हट चुका है। अब वो फर्दर ट्रिगर होगा आपका एस डी एम एस में, ठीक है। अब एस डी एम एस में हम लोग देखते हैं क्या करते हैं। चलिए एस डी एम एस की तरफ मूव करते हैं। मूव करते हैं हम लोग एस डी एम एस के ऊपर रिलेशनशिप में जाते हैं और उस कंज्यूमर को दोबारा से ओपन करते हैं और वही एस आर को हम लोग ओपन कर लेते हैं दोबारा। यहाँ पे आगे जो फर्दर स्टेप है पे क्लिक करते हैं। मैकेनिक जो असाइन ने किया था यहाँ पे देखिए अवेटिंग पेमेंट का ऑप्शन आ गया, ठीक है ना। अब उससे हमको पेमेंट को रिलीज़ करना है, तो सबसे पहले हम लोग अटैचमेंट टैब में चले जाएं और अटैचमेंट टैब में जो भी हम लोग यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट क्रिएट किए हैं उसको हम लोग यहाँ पे अटैच कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो प्लस पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे इंस्पेक्शन रिपोर्ट है, और यहाँ पे अदर्स पे क्लिक कर दीजिए या इंस्पेक्शन डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर लीजिए, फाइल अपलोड पे क्लिक कर लीजिए। यहाँ नंबर देना होगा, सपोज़ ज़ीरो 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 वन कर लीजिए। और यहाँ पे जो हम लोगों ने mandatory inspection जो किया फील्ड में, ये फॉर्मेट मैंने फिल करके लाया है, ठीक है। ये कंप्लीट फॉर्मेट है जो हम लोगों ने सर्वे के दौरान में भी इसको फिल किया था। और यहाँ पे ग्राहक और एजेंसी का साइन रहेगा। ये हो गया, इसको अपलोड करेंगे। कॉल स्लिप तो हम लोग ऑलरेडी अपलोड कर चुके थे, ये कॉल स्लिप था और ये चार्ज स्लिप, इसको हम लोग अपलोड करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे लिखते हैं कमेंट में, यहाँ पे अपलोड करते हैं अभी mandatory इंस्पेक्शंस और अपलोड फाइल पे क्लिक कर देते हैं। ये अपलोड हो गया। फिर से एक और आपका इंस्पेक्शंस, इंस्पेक्शंस, ये हो जाएगा आपका इंस्पेक्शंस डॉक्यूमेंट, तो ज़ीरो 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 टू कर लीजिए, फाइल अपलोड पे क्लिक कर लीजिए। ये हो जाएगा आपका चार्ज स्लिप, अपलोड कर दीजिए। और कॉल स्लिप तो अपलोड हो ही चुका, अगर उसको अलग से करना है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ कर सकते हैं। इंस्पेक्शंस डॉक्यूमेंट और ये ज़ीरो ज़ीरो थ्री कर लीजिए। यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक कर लीजिए। जितना आप फाइल अपलोड कीजिएगा उतना आपका सेफ रहेगा। तो यहाँ तक कंप्लीट हो गया, कंट्रोल एस दबा दीजिए, ठीक है। अब मुझे पेमेंट को यहाँ पे जो स्टेटस था मेरा, यहाँ पे देखिए एक्टिविटी में अवेटिंग पेमेंट था यहाँ पे, ठीक है ना। अब स्टेटस को हम लोग यहाँ पे चेंज करते जाएंगे। इन प्रोग्रेस है, यहाँ पे सबमिटेड बाय मैकेनिक पे क्लिक करेंगे, ये हो गया। अब अवेटिंग पेमेंट यहाँ पे आ गया, फिर से दोबारा इस पर सेलेक्ट करेंगे, अवेटिंग पेमेंट पे क्लिक करेंगे, फिर से स्टेटस चेंज होगा, फिर से दोबारा क्लिक करेंगे, पेमेंट रिसीव पे क्लिक करेंगे, अब स्टेटस चेंज होगा और फाइनली हम लोग यहाँ पे क्लोज करेंगे। कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे, यहाँ पे भी स्टेटस आप चेंज कर लीजिए, क्लोज करके क्लोज्ड, क्लोज हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्लोज कर दीजिए और कंट्रोल एस दबा दीजिए यहाँ पे, ठीक है। ये हो चुका है। अब देखिए यहाँ तक क्लोज हो चुका है। अब ऑर्डर में जाइए, इनवॉइस को यहाँ पे कंप्लीट हम लोग कर लेंगे। ये इनवॉइस है यहाँ पे, जैसे इसको सबमिट कर लीजिए।
सबमिट हो गया। जनरेट इनवॉइस पे क्लिक कर लीजिए। इनवॉइस जनरेट हो गया है यहाँ पे देखिए कंप्लीट। अब इस ऑर्डर नंबर पे क्लिक करेंगे हम लोग, इनवॉइस को क्लोज करेंगे यहाँ पे कंप्लीट, कंट्रोल एस दबाएंगे, इनवॉइस फाइनल हो गया यहाँ पे, कंप्लीटेड हो गया। चलिए ये फाइनल कंप्लीट हो गया। अब फिर से हम लोग रिलेशनशिप पे जाएंगे उसके, और अभी चेक करते देखिए यहाँ पे जब इंस्पेक्शन कंप्लीट हम लोग कर लिए यहाँ पे mandatory inspection ड्यू डेट देखिए ऑटोमेटिक पाँच साल वो अपना बढ़ गया। तो ये कंप्लीट प्रोसीजर था लास्ट इंस्पेक्शन आज इसे आज किए तो आज का डेट आ गया और यहाँ पे ये आ गया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है किसी तरह का कन्फ्यूज़न? तो यही पूरा कंप्लीट प्रोसीजर हुआ दोस्तों mandatory inspection करने का। होप ये वीडियो आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। अगर किसी तरह का डाउट या कन्फ्यूजन है दोस्तों यहाँ पे तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों ना भूलें। अगले वीडियो में हम लोग जो है फाइव के जी एफ टी एल के बारे में बताएंगे दोस्तों, ठीक है। आज के लिए इतना ही, चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।